हेलो दोस्तो स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ बारा पलासी का रेलवे स्टेशन और उसके बगल में जो एक पहाड है वहां से जारना बैता है और पानी निकलता है वह भी दिखाने वाला हूँ पूरे अच्छे दर्गे से आप लोगों को पूरा रेलवे स्टेशन दिखा दोंगा तो वीडियो को एंड तक देखिएगा एंड चैनल पर नहीं आयो प्लिस यार सब्सक्राइब करें जीगा तो चले वीडियो देखते हैं और उदर में है रेलवे स्टेशन और पहाड भी है बहुत ब्सूरत लगता देखने में और इधर से वहां पर रेलवे स्टेशन नहीं चौक है बारा फलासी का अब यहां यहां पर कुछी इस्तर का सी पूरा देख रहे हैं और यहां पर घुमले में तो मज़ा है बहुत मज़ा है कि बारा पलासी का फूल का फोदा एक कितने लड़के हैं तो मना करेंगे ज़रूर वीडियो बनाने के लिए मुलेंगे मत बनाओ पकड़ लला सच में दूंका में तुरा पताना है मौलिया चि तो यहां पर बहुत ध्यान रखा गया है जंडा फराने के लिए भी यहां पर बनाया गया है फूल वगएरा बहुत रोपा गया है और इधर कुछ इस तरह है इधर बहुत मस्त सीन है यहां पर पहाड इसका और खुब सुर्थी बढ़ा देता है यहां पर नल का सुविधा भी है पानी वगएर हम लोग पी लिए और यहां पर एक बहुत अच्छा फूल है देखा और वहां पर चड़ भी सकते हैं लेकिन चड़ेंगे बाद में पहले वहां जाएंगे उधर फोटक इसने में मजा आएगा वहां पर बढ़ेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें दोस्तों इधर में बड़ा प्लासी तरफ में घूम रहा हूं और इधर में देख सकते हूं यहां पर पानी निकल रहा है ज़रना है यहां पर उपर देख सकते हो पत्थल कैसे काट करके यहां पर रेल का ट्रैक बनाया गया है अभी जा रहे है उधर में और बहुत बड़ा ज देख लेंगे यहीं से निकल रहा है पानी वहां से निकलो ने अधर पीते हैं ना तो यहीं से निकलता है पानी देख सकते हैं यहां पर इतना जो पानी जमा हुआ है खल चील पीड़े पता ने कहां तो मुवी जैसा ना हो जाए मतलब यहां से हम लोग पी रहे हैं उपर से तो नहीं रहा है यहां का पानी पी आम आप लोगो दिखा देता हूं कहां पर सुरंग यहां पर यहां पर सुरंग है जिए कि यहां से पानी गिर रहा है ठाट जबाव जब रहा है अंदर तरफ से आरहा है उदर से और मचली बहुत हैं यहां पे छोटे छोटे फोटे यहां पी जो लोग रहते हुए सम्मार किता जाते हैं तो इसी तरह आप गिरते रहता है और हम लोग जो सोचे थे इधर में इतना पानी कहां से आया तो यहीं से आया है इधर बहुत है उधर बहुत अभी चड़ने वाले इतो पहाड आप ए में रोड आप लोग को दिख रहा होगा और उधर में है रेलेवे स्टेशन बरा प्लासिका और यह वाला जो पहाड है इधर में देख सकते हो कितना हर्याली है बांस का और यह पहाड वाला बांस है हमें जा रहे हैं इधर से उतरेंगे और जाएंगे वालेवे स्टेशन घरना के पास गए थे और वहां से पहाड चड़गे और इधर से आगे एक दोस्त मेरा हुसेयार बन रहा था वहीं पर सोचा कि हम वहीं पर बैठेंगे उलग उधर से आएगा तो हम आजाएंगे तो चोड़ा अभी वहीं पर था और हम लोग अगे आगे थी अभी बच्चारा पैदल आ रहा है और हम लोग इधर से आ गए तो और वहां पर लोग को ढूंड रहा है इसके पास थाने जो हम लोग को खोजेगा और देख सकते इदर में बहुत मस्त सीन और यहां पे घर भी है एक ही घर है बहुत मस्त जिंदगी बीत रहा हुए तो अधर में में रोड इधर में रिल्वे ट्रैक वहां पर रिल्वे स्टेशन यहां पर पहाड जंगल मस्त जिंदगी अभी हम लोग पैदल आ गए यहां तक बरापला सी जो लिखा है आपर दिख रहा है क्या वहां इसको इधर उदर घूमना पड़ा बहुत मज़ा है चलो जाएंगे घार चारज खतम हो चुका है तो अगर आप लोगों को वीडियों तो पिस्ट्राइक से स्ट्राइब पर जिए का थेंस्ट्राइब को अचेंगे